शबी को पता है कि दलितों के साथ पिछले सेगडों वर्सों से अत्याचार होते आए बाबा साहब ने सवीधान के अंदर एक एक्ट बनाया कि उसके अंदर दलितों की रक्षा के लिए जो कानून बनाया आग जो हमारे देश के चीप जश्शित मिस्राजी है उन्होंने तुरंत बिगर सोचे समझे उस सवीधान को बदलने की कोशिश की है और उस सवीधान को बदलने का मतलब यह है कि जिस परकार दलितों के साथ पत्याचार सेगडों वर्सों से होता आ रहा है आज हमें लग रहा है कि आने वाले समय के अंदर हमारे साथ और भी ज़्यादा अत्याचार होंगे क्योंकि उस सवीधान में जो होगा वो यह होगा कि अगर आज हमारे साथ किसी परकार की अगर कोई अत्याचार हो रहा है हमारी मावेनों के साथ बलातकार हो रहा है हमारे साथ हमारे घरों को जलाया जा रहा है हमारे बच्चे को पढ़ने के लिए वंचित रखा जाता है हमें उससे बचने के लिए बाबा साब ने जो अधिकार दिये थे आज उसको यह खतम करने जा रहे है और हमें फिर उसी रहा पर उसी बैक पुट पर लाने की कोशिश किये जा रहे है जो स्वन जाती से संबंदी जो बड़े लोग उपर बैठे जो सरकार चला रहे है जो भाजपास सरकार है यह मिस्राजी जो चीप जश्टीस है सुप्रीम कोट के वह भाजपास के आदमी है और उन्हों ने एक सेकर्ड के अंदर जो ये काम किया है यह बहुत ही बहुत ही गलत present पॉर्दांजी आप के चरएं कि मिस्राजी ने की काम किया आया तो आपको लगदा यह भारत्य जनता और ट को यह उन्हें नहीं मिल जोले Кुल ओकर जोवार इस में इसाДа आज ये हालात है कि सुप्रिम कोट के अंदर जितने चीप जश्टिस बैटे है मिस्राजी सिर्फ अपनी चला रहे है किसी को पूछना नहीं चाहरे और इस समीधान से जो यह एक्ट बदलने की कोशिश की गई है आज इससे यह होगा कि हमारे आने वाले भविश्य के लिए हम हमारा पूरा समाद दली समाज पूरा खत्रे में होगा हमारे बच्चे हमारी माताई बहने आगे बढ़ नहीं सकती उनको रोखने के लिए उनकी तरक्की को रोखने के लिए हमें ये समीधान को बदला जा रहा है और हम इसका पूरे देश के अंदर भारतवन का एलान किया है पूरा देश में चक्का जाम है जाए पंजाब के अंदर बिहार के अंदर और पूरी दिली में तमाम इसकोलों की चुट्टी कर दी गई है जगे जगे ट्रेनेर हो की गई है रोडों पे जाम लगा दिया गया है और आज हम भी अपने समाज को जाइरूत करने के लिए इ इसके ग्रोध में आज हम यह तमाम हमारे दली समाज की जाइए